श्री गनेशाय नमाहा नमस्कार दोस्तो ये राशिफल चंदर राशिपर आधारित है चंदरमा मन का कारक है हमारे मन पर जो भी उतार जड़ाओ आते है वो चंदरमा की स्तिती ले कर आती है और इस वज़े से चंदरमा की पोजीशन हमारी रोज की जीवन को बहुत बुरा जाता है तो आईए जानते हैं इस दिन चंद्रमा आपके लिए किस तरह के परिणाम ला रहे हैं दोस्तों इस दिन चंद्रमा आपकी कुंडली में सब्तम्भाव में रहेंगे इस दिन स्थिती पूरी तरीके से आपके हक में रहेगी इस समय में आपको अपने ससुराल से विशेशकर लाब की प्राप्ति होगी, उससे आपका भाग्य उद्धै भी हो सकता है, आपके भाग्य में रुद्धी का बहुत बड़ा जरीया आपके ससुराल पक्ष के लोग बन सकते हैं, इस समय में स्त्री पक्ष से भी आपको लाब होगा, जीवन साती से विशेश सप मिलकर अपने काम को आगे बढ़ा पाओगे काम के नए जरिये इस समय में आपको मिलेंगे अगर आप इस समय में अपने future की planning करते हो तो वो भी सपल होगी आगे जाकर आपको इसका लाब प्राप्त होगा इस समय में married life में मधूरता आएगी हर प्रकार से partners एक दूसरी को सहयोग करते हुए नजर आएगे इस समय में घूमने फिरने का मौका भी आपको जरूर मिलेगा ये दिन आप के लिए romantic साबित होने वाला है अगर students की बात करते है तो इस समय में students को ग्रहों से विशेश क्रिपा प्राप्त हो रही है पढ़ाय में concentrate कर पाओगे अगर इस समय में कोई competitive exam या किसी तरह की exam आती है तो उसे आप अच्छे से clear कर पाओगे जिनकी विद्या अधोरी रह गए थी इस दिन उसे पूरा करने का मौका आपको जरूर मिलेगा अगर आपकी विद्या गरहन करने में कुछ रुकावटे आ रही थी तो इस दिन आप एक नई शुरुवात जरूर कर पाओगे इस समय में अगर आप अपनी future की प्लानिंग करते हो तो सफलताज जरूर मिलेगी दोस्तो इस समय में आपके स्वभाव में गंबिर्ता बोली में मिठास और बुद्धी में तेजी नजर आएगी आप तीवरगती से सभी कामों को पूरा करोगे जोश और उत्साह आपके अंदर भरा होगा दोस्तो इस समय को व्यर्थ मत जाने दीजेगा आप अपने स्वभाव से आसपास के लोगों को आकरशित करने में काम्याब रहोगे ये समय जो लोग नोकरी करते हैं उनके लिए भी शुब रहेगा करमचारी आपके साथ काम करने वाले सहयोगी आपको इस समय में सपोर्ट जरूर करेंगे इस समय में आपके बॉस आपकी प्रशनसा करेंगे आप इस समय में करमच होकर अपने काम को पूरा करोगे आपकी लगन और मेहनत इस समय में लोगों को दिखाई देगी इस दिन स्थान परिवर्तन के प्रबल योग भी बन रहे है जो लोग घर शिप्ट करना चाहते है या फिर अपना काम शिप्ट करना चाहते है उनके लिए रिजल्ट पॉजिटिव आएगा इस समय में आपकी इच्छाओं की पूर्ती जरूर होगी अगर स्वास्ति की बात करते हैं सेहत की बात करते हैं तो इस समय में आपकी सेहत अच्छी रहेगी स्वस्तर होगे जोश और उत्साह आपके अंदर बना रहेगा काम करने की गती बढ़ेगी इस समय में आपको पुराने बीमारियों से भी चुटकारा मिल सकता है उनका इलाज इस दिन आपको मिल सकता है अगर आप हाउस वाइप हो तो ये दिन आपके लिए बहतरीन साबित होगा आपके कामों की गती बढ़ेगी, काम में मन लगेगा, पेंडिंग कामों को पूरा कर पाओगे इस समय में जीवन साथी का और आपके बच्चों का सपोर्ट भी आपको जरूर मिलेगा दिन आपके लिए खुशियों से भरा रहेगा इस समय में आप अपनी परसनेल एटी पर खास ध्यान देते नजर आओगे अगर आप अपने लिए कुछ लापरवाही बरतते थे तो इस समय में सतर्कताद जरूर बरतोगे आप अपने उपर ध्यान दोगे अच्छा पहनना अच्छा खाना इसमें आपका शोक नजर आएगा आप अपने रूटीन में कुछ ना कुछ चेंज इस समय में कर सकते हो जो भी चेंज लाओगे वो आपके लिए शुबही रहेगा हर तरीके से आप इस समय को बहतरिन बनाईए इस समय का पूरा लाब जरूर उठाए दोस्तो इस समय में आपके खर्चे कम होगे और आई ज़्यादा होगी और जो भी खर्चा होगा वो उत्तम और मांगलिक कार्यों में ही होगा कुल मिला कर ये पूरा दिन आपके लिए काम्याबी से भरा रहेगा प्रसन्था पुरुवक आप इस दिन को व्यतित करोगे इस दिन सफे धंक का इस्तिमाल करना आपके लिए अच्छा रहेगा और छे अंक इस दिन आपके लिए लखिसाबित हो सकता है इस दिन अगर आप आटा या दूद का दान करते हो तो आपको विशेश क्रिपा प्राप्त हो सकती है आपकी कोई अधूरी मनोकामना भी इस समय में पूरी हो सकती है दोस्तो ये राशीफल चंद्र राशी पर आधरित है लेकिन कभी कभी हमारी परसनल कुंडली में बाकी ग्रहों की पोजिशन कुछ इस तरह की होती है के आपके राशीफल परिनाम में बदलाव दिख सकता है इसलिए राशीफल को एक मार्गदरशन के तोर पर लिया जाए त सितमबर 2019 का कुंबराशी का राशीफल दोस्तो इस राशीफल में हम जानेंगे आपकी आर्थिक स्थिति आपका बिजनेस सितमबर मन्थ में कैसा रहेगा आपकी नोकरी आपका प्रोफेशन सितमबर में कैसा रहने वाला है आपकी फैमिली लाइप कैसे रहेगी ये भी जा बहुती महत्पपुर्ण रहेगा इस समय में श्राद्ध पक्ष में आपकी फैमिली में अपने पित्रों के लिए आप जो भी करते आए हैं जो भी प्रक्रिया करते हैं जो आपके पुर्वजों से आप करते आ रहे हैं वो चीजे करना बहुती महत्पपुर्ण होता है उसके अलावा और कुछ करते हैं नहीं करते हैं वो आपकी मर्जी लेकिन जो आप करते आ रहे हैं वो आपको करना बहुत ही जरूरी होता है तो इस बात का ध्यान पित्र पक्ष में आपको रखना होगा तो दोस्तो इस समय में आप अपने पित्रों का आशिरवात प्राप कर सकते है 23 सितंबर को 9 मिश्राद रहेगा और 28 सितंबर को सर्वपित्र अमाउस्य रहेगी दोस्तो हर महिने कुछ ऐसे दिन होते है जब हमें परिशानिया घेरने लगती है चिड़चिडा हट होती है काम बिगड़ते है खास तौर पर मानसिक तौर पर हम बहुत ज़्यादा डिस्टरबर रहते है कुछ ऐसी डेट्स है जो मैं आपको बताने वाला हूँ इस समय में आप जरूर सावधान रहें वो डेट्स है 1 तारीक, 2 तारीक, 10 तारीक, 11 तारीक, 20 तारीक, 28 और 29 तारीक दोस्तो 1, 2, 10, 11, 20, 21, 28, 29 इन दिनों में थोड़ा अलर्ट रहे, साउधान रहे, हो सके तो कुछ उपाई जरूर करे चलिए दोस्तो अब देखते हैं सितमबर मन्थ में आपकी आर्थिक स्तिती कैसे रहनी वाली है और आपका बिजनिस कैसा रहेगा दोस्तो ये मन्थ आपके लिए अच्छे बदलाव लेकर आएगा आप इस महिने में आपके आर्थिक मामलों में कुछ बदलाव जरूर देखेंगे जो आपके लिए अच्छे रहेंगे पॉजिटिव रहेंगे इस महिने में आपके जो सोचे हुए काम है जिनकी आपने प्लानिंग की है वो कुछ हद तक पूरे जरूर होंगे लेकिन सारे की सारे काम पूरे होनी की संभावना कम रहेगी फिर भी प्रयाज जरूर करें दोस्तो इस महिने आपका पराकरम बढ़ेगा आपका सेल्फ कॉन्पिडेंस बहुत ज्यादा रहेगा और साथ ही इनकम के नए सोर्स आपके लिए इस समय में जनरेट हो सकते हैं आपको लगेगा कि यस मैं कुछ नया कुछ बड़ा कर सकता हूँ बिजनेस से जुड़े लोगों को थोड़ा ध्यान रखना होगा सेल्स परचेस मार्केटिंग इन चीजों की तरफ ज्यादा ध्यान देना होगा कस्टमर को लोभाने के नए नए तरीके आपको इस समय में आजमाने जरूरी रहेंगे दोस्तो इस महिने में शेयर्स में जो लोग इन्वेस्ट कर रहे हैं जो लॉंग टर्म इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं शेयर बाजार में या फिर वाइदा बाजर में तो ये समय investment करने के लिए बहतरीन है इसका आपको अच्छालाब हो सकता है अगर आप लंबे समय से संपत्ती खरीदने का सोच रहे है व्यापार में कुछ नया करने का घर खरीदने का या फिर गहने खरीदने का सोच रहे है तो समय आपके लिए बहुत अच्छा है इस समय में आप आगे बढ़ सकते है कोई फाइदेमन डील्स या टेंडर्स पाने के लिए आपको इस समय में मेहनत करनी चाहिए जी हाँ आलस्य को दूर करें और मेहनत ज्यादा करें जी हाँ आलस्य से विलकुल नहीं रखना है क्योंकि आलस्य आने वाला है लेकिन आपको आलस्य को हटाते हुए अपने काम को पूरी मेहनत से पुरा करना है आप सफल जरूर होगे क्योंकि पूरा मन्थ आलस्ते से भरा नहीं रहेगा आलस्ते से बीच बीच में आ सकता है लेकिन पूरे मन्थ में एनरजी लेवल आपकी बहुत हाय रहने वाली है और आएके नए स्टोथ भी डेवलप होने वाले है तो आपको काम करना है आप सक्सेस्पुल जरूर होगे नए सोर्स भी मिलेंगे और आप अच्छा इंकम भी आपके बिजनेस में कर पाओगे आपके बिजनेस की अच्छी ग्रोथ इस महिने आप कर पाओगे दोस्तो इस महिने आपके बिजनेस में आप ध्यान रखे थोड़ा डिसिप्लिन रखे और टाइम मेनेजमेंट अच्छे तरीके से करें जिहां टाइम मेनेजमेंट करना आपके लिए मुश्किल हो सकता है लेकिन आपको टाइम मेनेजमेंट ठीक करना है और डिसिप्लिन रखना है 5, 28 और 29 तारिक आपके बिजनेस के लिए बहुत शुब रहने वाली है चले दोस्तो आप जानते हैं सितम बरमन्थ में आपकी नोकरी आपका प्रोफेशन कैसा रहने वाला है दोस्तो इस महिने आपकी नोकरी में परिश्थितिया अच्छी बनेगी लेकिन परिश्रम आपको ज्यादा करना पड़ सकता है कुछ डिस्टर्बंसेश, कुछ परिश्चानिया इस महिने देखने को मिल सकती है अपने कामों में ध्यान दे, मन लगा कर काम करने की कोशिश करें तो आपके लिए ज्यादा अच्छा रहेगा अगर आप जौब छोड़ने का सोच रहे हैं तो भी जब तक आप उस जौब में काम कर रहे हैं आपको मन लगा कर काम करना आपके लिए अच्छा रहेगा दोस्तो इस महिने अपने आसपास ध्यान ज़रूर रखे लोगों की बातों में ना आए क्योंकि आपके खिलाप साजीशे रखने वाले लोग इस महिने में ज्यादा एक्टिव रहेंगे आपके खिलाप शडियंत्र साजीशे हो सकती है आपका काम आप जहां काम कर रहे हैं वो जन्म भूमी से दूर है तो उन लोगों के लिए कारिक्षेत्र में सचेत्र रहना जरूरी रहेगा किसी शड्यंत्र का शीकार होने की संभावना आपके लिए ज्यादा रहेगी और आपको ऑफिस में विपरीत परिस्तितियों का भी सामना करना पड़ सकता है अपनी जुबान पर नियंदर रखना इस महिने आपके लिए जरूरी रहेगा पुरुष को महिला और महिला को पुरुष के साथ बात करते वक्त थोड़ा तहजीव दिखानी जरूरी रहेगी जी हाँ हम जानते हैं कि हम अच्छे हैं आपके मन में कुछ बुरा तो नहीं है आप जानते है आप अच्छे है पर देखने वालों का नजरिया बुरा हो सकता है गलत हो सकता है और इसकी बहुत ज्यादा संभावना इस मेने रहेगी तो सावधान रहे सचेत रहे और थोड़े अच्छे डंग से बात चीत करे नहीं तो बुरे आरोप और लांचन लगने की स साथ साथ भागे काफी सहयोग इस मेने आपको प्राप्त होगा आपकी जो योजनाएं आप काफी समय से पूरी नहीं कर पा रहे थे वो योजनाएं आपके बड़े भाई के सहयोग से या फिर किसी भी आपके उमर से ज्यादा बड़े व्यक्ति के सहयोग से काफी हद तक तमबर मन्थ में आपकी फैमिली लाइप कैसे रहने वाली है दोस्तो इस महिने में आपकी फैमिली लाइप में बड़े अच्छे बदलाव आपको देखने को मिलेगे फैमिली में जो भी इशूज थे वो समाप्त होते नजर आएंगे पती-पत्नी के बीच अगर कोई अनबन थी तो वो भी समाप्त हो जाएगी लेकिन आपको कोशिशे करने पड़ेगी जी हाँ प्रयास तो आपको करना ही पड़ेगा ये महिना entertainment से भरा रहेगा और spiritual activities भी इस महिने में आपको देखने को मिलेगी इस महिने हो सके तो आप किसी hill station में जा सकते हैं कोई दूर दराज की यातरा भी कर सकते हैं ये चीजे आपके लिए अच्छे रहेगी तो फैमिली के साथ enjoy करने के लिए ये मन्त बहुत सुंदर है जी हाँ तो थोड़ा समय निकाले और अपने फैमिली के साथ enjoy जरूर करें या फिर आपको अगर शॉपिंग करनी है तो उसके लिए भी ये मन्त बहतरीन रहने वाला है आप शॉपिंग भी कर सकते हैं कोई ऐसी वस्तूद जरूर खरीदे जिससे आपके परिवार में खुशिया आ जाए दोस्तो लव लाइप के लिए भी ये मन्त बहुत अच्छा रहेगा अगर आप साथी की तलाश में हैं तो आपको इस महिने में सफलता मिल सकती है साथ तारीक, आठ तारीक और बाइस तारीक आपके लिए कोई शुबकाम करने के लिए अच्छे रहेगी दोस्तो अगर स्टूडन्स की बात करें तो स्टूडन्स अगर इस महिने कोई इंटर्यू देने जा रहे है तो उसमें सफलता मिलने की पूरी संभावना रहेगी अगर आप पढ़ाई के साथ साथ जॉब भी करना चाहते है जो के फॉरेन में हम अक्सर देखते हैं लोग पढ़ाई के साथ साथ जॉब करते हैं वैसे तो बहुत मुश्किल हो जाता है लेकिन बहुत ज़्यादा जरूरी है और आप पढ़ाई के साथ जॉब करना चाहते हैं तो वो मोगा इस महिने आपको मिल सकता है तो इस चीज का आप लाब उठा सकते है 5 तारीक, 6 तारीक और 29 तारीक स्टूडन्स के लिए शुभरेने वाली है चलिए दोस्तो अब जानते हैं सितम बरमन्थ में आपका स्वास्थ्य, आपकी सेहत कैसे रहने वाली है दोस्तो ये मन्थ सिहत की दृष्टी से, स्वास्थे के दृष्टी से आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा इस मन्थ में अपने डायट पर ध्यान देना आपके लिए अच्छा रहेगा अपने स्वास्थे अनुसार अपने डायट में बदलाव लाए योगा, प्रानयाम और हलकी एक्जरसाइज को अपने डेली रूटीन में जरूर चामिल करें सुभई की फेशवा में तेहलने जरूर जाए ये आपके स्वास्ते के लिए फाइदे मन रहेगा कुल मिला के देखे तो इस महिने स्वास्ते आपका बहुत अच्छा रहेगा तो उसके साथ साथ अच्छी फिटनेस, अच्छा डाइट और अच्छी आदते इन बातों को जीवन में अपना कर अपने जीवन को और बहतरीन बनाए और जीवन के हर पल का आनंज जरूर ले दोस्तो ये था सितंबर मंथ का कुम्ब राशी का राशी फल धन्यवाद